गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे स्टार्ट मेन्यू में कीबोर्ड शॉर्टकट्स कि जो कीबोर्ड होता है उसमें हम किस तरीके से जो शॉर्टकट कीज़ होती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। विंडो की स्टार्ट मेन्यू को ओपन करने के लिए विंडो की जो होती है वो किस लिए होती है? स्टार्ट मेन्यू को ओपन करने के लिए। उसके बाद है कोर्टाना। कोर्टाना आपका अकलमंद निजी सहायक है। कोर्टाना आपके पीसी पर चीज़ों को खोजने में मदद करता है, आपके कैलेंडर को मैनेज करता है, पैकेजेस का ट्रैक रखता है, फाइलों को सर्च करता है और आपको जोक भी सुनाता है। आप जैसे जैसे कोर्टाना का इस्तेमाल करेंगे यह आपको और अधिक पर्सनलाइज एक्सपीरियंस देगा। ठीक है, कोर्टाना जो है वो एक तरीके से हमारा हेल्पर होता है जो हमारी कैलेंडर को मैनेज करने में, पैकेजेस को ट्रैक करके रखने में, फाइलों को सर्च करने में हमारी हेल्प करता है। जैसे जैसे हम इसका इस्तेमाल करते जाते हैं हमारा जो एक्सपीरियंस है वो और ज़्यादा बढ़ता जाता है। इसे शुरू करने के लिए टास्क बार के सर्च बॉक्स में क्वेश्चन या क्वेरी टाइप करें या फिर माइक्रोफोन आइकन को सिलेक्ट करें और कोर्टाना से बात करें। कोर्टाना आपको किसी काम का रिमाइंडर भी देता है। जैसे हमें कोई चीज़ अगर याद रखनी है और हम भूल जाते हैं तो हमें कोर्टाना जो है उसे रिमाइंड करवाने में यानी कि दोबारा याद दिलाने में हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट है कोर्टाना को इनेबल करना। इसके लिए पहला स्टेप है हे कोर्टाना को एक्टिवेट करने के करने से पहले आपको आपके आउटलुक में के ईमेल से साइन इन करना होता है। आपके आउटलुक में जो ईमेल होता है उसमें आपको जाके साइन इन करना होगा। उसके बाद सेकंड स्टेप है, अब टास्क बार पर स्थित सर्च बॉक्स में क्लिक करें। जब आप साइन इन करेंगे तो टास्क बार आएगा। टास्क बार में जो सर्च बॉक्स होता है उस पर क्लिक करना है। थर्ड स्टेप is इस विंडो के बाईं ओर के नोटबुक आइकन पर क्लिक करें। जब आप टास्क बार पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद विंडो के बाईं ओर एक नोटबुक खुली हुई आ रही होगी। उस नोटबुक के आइकन पर आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। स्टेप फोर is इसके बाद सेटिंग आइकन पर क्लिक करें। यहाँ आपको कोर्टाना इनेबल करने के लिए बटन मिलेगा, इसे क्लिक करें। कोर्टाना में कीबोर्ड शॉर्टकट। कोर्टाना को आप विंडो के बजाय कीबोर्ड में किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, विंडो प्लस क्यू और विंडो प्लस एस। ठीक है, विंडो का शॉर्ट फॉर्म लिखा हुआ है win. Window plus Q, window plus S. Window plus Q जैसे आप प्रेस करेंगे, यानी कि विंडो के साथ आप क्यू की जो है वो प्रेस करेंगे तो मुख्य कोर्टाना स्क्रीन आपके सामने खुलकर आ जाएगी। और अगर आप विंडो प्लस एस क्लिक करेंगे तो कोर्टाना से सर्च बॉक्स में आप जा सकते हैं।
नेक्स्ट है task view button. Window ten PC के लिए कई बड़े फीचर्स लाया है और टास्क व्यू उनमें से एक है। Task view button task bar पर कोर्टाना के राइट साइड पर होता है, ठीक है। कोर्टाना के किस साइड होता है? राइट साइड पे होता है। इस टास्क व्यू बटन पर क्लिक करने से या टच स्क्रीन पर बाईं ओर से स्वाइप करने से सभी ओपन विंडो दिखता है और यूज़र को इसके बीच स्विच करने की अनुमति देता है। टास्क व्यू आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए कई डेस्कटॉप में एप्लीकेशंस का ग्रुप बनाता है। नया ब्लैंक डेस्कटॉप बनाने के लिए टास्क व्यू स्क्रीन के नीचे राइट साइड के प्लस न्यू डेस्कटॉप बटन को क्लिक करें। ठीक है, डेस्कटॉप बनाने के लिए अगर आप चाहते हैं ब्लैंक डेस्कटॉप बनाना तो उसके लिए टास्क व्यू स्क्रीन के नीचे राइट साइड में प्लस न्यू डेस्कटॉप बटन आ रहा होगा, उसको जैसे आप क्लिक करेंगे एक डेस्कटॉप पर आप सभी जो प्रोग्राम पर काम कर रहे हैं वे ओपन करें और दूसरे डेस्कटॉप पर सोशल एक्टिविटी ईमेल ओपन कर सकते हैं। फिर आप आसानी से एक वर्क स्क्रीन से दूसरे पर्सनल स्क्रीन पर स्विच कर सकते हैं। टास्क व्यू इंटरफेस में जब आप किसी डेस्कटॉप पर अपने माउस को मूव करेंगे तो यह सभी ओपन प्रोग्राम को बड़े थंबनेल में डिस्प्ले करेगा। इसके साथ ही एक एप्लीकेशन को एक डेस्कटॉप से दूसरे डेस्कटॉप में मूव करने के लिए उसे ड्रैग करें या उस पर राइट क्लिक करें और मूव टू में डेस्कटॉप नंबर सिलेक्ट करें। वर्चुअल डेस्कटॉप में key short keyboard shortcuts. First one is window key plus tab. जब आप विंडो की प्लस टैब एक साथ क्लिक करेंगे तो टास्क व्यू जो है वो ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट है window plus control plus left और राइट कीज क्लिक करने से एक वर्चुअल डेस्कटॉप से दूसरे वर्चुअल डेस्कटॉप पर आप जा सकते हैं। थर्ड है window plus control plus D. एक नया वर्चुअल डेस्कटॉप बनाना चाहते हैं तो आप उसके लिए ये वाली जो कीज़ हैं वो क्लिक करेंगे तीनों एक साथ। Window plus control plus F four वर्तमान डेस्कटॉप को क्लोज़ करने के लिए, जिस डेस्कटॉप पे आप काम कर रहे होंगे अगर आप उसको क्लोज़ करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए हम window plus control plus F four की जो है वो क्लिक करेंगे। Students, that's all for today's, thank you. Homework में आपको ये जो आप शॉर्टकट कीज़ देख रहे हैं विंडोज़ डेस्कटॉप कीबोर्ड की, ये और कोर्टाना की जो शॉर्टकट कीज़ हैं वो आपको कॉपी में लिखनी है, प्लस साथ ही लर्न करनी है।